सेशन को आगे बढ़ाते हैं। सेशन को जल्दी से सभी जगह शेयर कर दीजिए, जहां जहां पर आप कनेक्टेड हैं वहां वहां पर शेयर कर दीजिए। साथियों, आप में से जो भी विद्यार्थी मेरे साथ में एसएससी, यूपीएससी, रेलवे, बैंकिंग जिस भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो उन सबके लिए मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके टेन परसेंट कोर्स पर डिस्काउंट इमीडिएटली प्राप्त किया जा सकता है। एसएससी कैटेगरी के अंदर अगर हम बात करें तो हमारा वर्ल्ड ज्योग्राफी के अंदर पांच और नए लेक्चर ऐड किए गए हैं जो कि कल से यानी छब्बीस तारीख से शुरू हो रहे हैं। तो जो भी एसएससी वाले विद्यार्थी हैं वो नए एडेड लेक्चर्स पर ज्वाइन कर लें। इसके अलावा पांच लेक्चर्स के बाद में मॉडर्न वो, इंडियन ज्योग्राफी शुरू होने वाली है, तो आप डे वन से चाहें तो वहां से ज्वाइन कर लें। और जो विद्यार्थी आज हमें ज्वाइन करते हैं वो वर्ल्ड ज्योग्राफी के पुराने लेक्चर्स भी देख पाएंगे, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके अलावा एसएससी कैटेगरी में जितने भी अन्य एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं सबकी क्लासेस देख सकते हैं। इसी प्रकार से यूपीएससी कैटेगरी के अंदर एक ऑफर चल रहा है जो कि इकतीस अक्टूबर तक के लिए है। उस ऑफर के अंदर आपको नाइन मंथ्स के लिए यूपीएससी का सब्सक्रिप्शन अट्ठाईस परसेंट ऑफ के साथ दिया जा रहा है। That will be cost in forty five thousand six hundred seventy five rupees, जिसमें आप लोगों को बुक्स, प्रीलिम्स, मेंस और उसकी टेस्ट सीरीज, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज, ऑप्शनल चीजें, ये सारी चीजें आपको नौ महीने के लिए फिफ्थ जून दो हज़ार इक्कीस तक के लिए उपलब्ध करवाई जा रही हैं। इसमें जो पास्ट लेक्चर्स हुए हैं आप उन्हें भी प्राप्त कर सकते हैं। इकतीस अक्टूबर तक ये ऑफर वैलिड है। इस सबके लिए आप मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट इमीडिएट डिस्काउंट प्राप्त होता है। आइए साथियों, चर्चा क्या है। हाल ही में supreme court के द्वारा एक इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इंस्ट्रक्शंस के नाम पर कहा गया है कि सात दिसंबर तक आने वाला जो समय है, सात दिसंबर तक का समय दिया गया है। सरकार के मतलब supreme court के दो वकील, दो जजेस हैं, उनमें से एक का नाम है एस के साहब और दूसरे का नाम है एम के सुरेंद्र जी। इन्होंने निर्णय दिया है कि तीन वीक के अंदर हमें बताएं आने वाले समय में क्या निर्णय देना है, क्योंकि किसान संगठनों से पूछा गया है कि आप लोगों ने जो सड़कों को अवरुद्ध किया हुआ है, ये सड़कों को अवरुद्ध करना आपको राइट टू प्रोटेस्ट तो देता है, लेकिन लोगों के आवागमन को बाध्य करने का हक नहीं देता। इस विषय पर चर्चा करेंगे, काफी गंभीर विषय है और सरकार के मुताबिक अगर हम ये सॉरी supreme court के मुताबिक अगर हम बात करते हैं तो बहुत बड़ा प्रश्न बनकर रह जाता है कि क्या किसान सड़कों को अब रोक नहीं पाएंगे। सारा मसले आपके सामने डिस्कस करेंगे, पूरी तरह से इंडियन पॉलिटी को समझते हुए आप इसे आगे बढ़ेंगे। आइए मैं आपको बताता हूं साथियों, supreme court ने हाल ही में कहा है कि किसानों को विरोध करने का अधिकार तो है, लेकिन सड़कों को अनिश्चित काल तक अवरुद्ध करने का अधिकार नहीं है। इधर देखिए, प्रोटेस्ट यानी विरोध तो ठीक है, even on matters before court, but roads can not be blocked. Supreme court ने ऐसा कहा है। अब क्यों कहा है, आइए मैं आपको थोड़ी सी बातें बता देता हूं ताकि आप लोगों को यह बात समझ में आ जाए। आप में से बहुत से लोगों को पता होगा भारत में तीन किसान बिल आए थे। उन तीन किसान बिलों को वापस लेने के लिए कि सरकार पर, यानी केंद्र सरकार से कहा गया था कि उन तीनों किसान बिलों को आप वापस ले लीजिए, तब तक आप वापस नहीं लेंगे हम लोग विरोध प्रदर्शन करते रहेंगे। सरकार पर दबाव बनाने के लिए किसानों ने, संगठनों ने, किसान संगठनों ने सरकार का विरोध किया। सरकार के विरोध में किसानों ने दिल्ली कूच किया। दिल्ली कूच का मतलब है कि भाई केंद्र सरकार जहां बैठती है वहां चलने का प्रयास किया। वहां जाने के नाम पर जब किसान हरियाणा, पंजाब, आसपास उत्तर प्रदेश, इन क्षेत्रों से जाकर के दिल्ली जाने की यात्रा करने लगे तो दिल्ली पुलिस के द्वारा उन्हें सीमाओं पर ही रोक दिया गया। जिन जगह पर उन्हें रोका गया उन जगह पर ही किसानों ने अपना डेरा बना लिया, यानी किसान वहीं पर रुक गए और वहीं से अब अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। बड़ा सवाल यह है जो कि supreme court के सामने भी आया। सवाल यह है, किसान बिल का विरोध हो रहा था। आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों के मन में जो पहला प्रश्न बनेगा कि क्या सर विरोध करना हमारा मूल अधिकार है? अब इसी सवाल को आप अच्छे से याद करिएगा, क्योंकि शाहीन बाग की घटना हो या किसान बिल के समय हो रहा प्रोटेस्ट हो, अब आपके लिए यह एक बेहतरीन सवाल बन जाता है। मेंस में आपसे पूछा जा सकता है। सवाल है कि क्या राइट टू प्रोटेस्ट यानी विरोध करने का अधिकार क्या मूल अधिकार है? तो देखिए, ध्यान से समझने का प्रयास करिए। Point number one, it is not mentioned in our constitution explicitly, यानी विरोध करने के अधिकार के बारे में हमारे यहां पर स्पष्ट रूप से तो कुछ नहीं लिखा हुआ है। कहीं पर भी यह बात ऐसे मेंशन नहीं की हुई है कि जो प्रोटेस्ट है, राइट टू प्रोटेस्ट एक मूल अधिकार है, लेकिन, लेकिन इसके बहुत सारे मायने हमारे देश में हमारे आर्टिकल्स के माध्यम से निकलते हैं। क्या निकलते हैं, आइए मैं आपको बताता हूं। आर्टिकल 19 जो है उसका article 19 clause 1 sub clause A, जिसमें freedom of speech and expression एक मूल अधिकार के रूप में दिया गया है। दोबारा सुनिएगा, article 19 clause A sub clause A, sub clause 1 sub clause A, जिसमें यह कहा गया है कि freedom of speech and expression है, यानी कि आपको बोलने का और अभिव्यक्ति की आजादी दी गई है। तो जब यह आजादी है तो क्या किसान अपनी तरफ से नारे नहीं कर सकते, या कोई भी विरोध प्रदर्शन में करने वाला व्यक्ति नारे नहीं लगा सकता क्या? आंसर है जी, लगा सकता है, क्योंकि उसको मूल अधिकार में एक पॉइंट लिखा हुआ मिल गया है। नंबर दूसरा, right to protest peacefully without arms.
ध्यान से सुनिएगा, मुझे विरोध करना है किसी फैसले का, तो क्या मैं विरोध कर सकता हूं? आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज बी में लिखा हुआ है कि कोई भी व्यक्ति प्रोटेस्ट कर सकता है अपने हाथ में बिना हथियार उठाए, प्रोटेस्ट पीसफुली यानी शांतिपूर्वक तरीके से कर सकता है। तो एक बात बताइए, कहीं पर अगर 50 लोग इकट्ठा होते हैं सरकार के विरोध में या किसी के विरोध में भी प्रदर्शन करते हैं जिसमें उन्होंने कोई भी हिंसक हथियार नहीं उठाया है, तो क्या यह मूल अधिकार नहीं हो गया हड़ताल करना या प्रदर्शन करना? आंसर है हो गया। तीसरा point, right to form association and trade unions. अब देखिए इन तीन चीजों को आपस में मिलाइए, आपको अचानक पूरी तरह से किसान संगठन बना हुआ दिख जाएगा। अपने आप इससे कंक्लूड हो जाएगा कि हड़ताल करना मूल अधिकार है या फिर विरोध प्रदर्शन करना, राइट टू प्रोटेस्ट करना मूल अधिकार है। दोबारा सुनिए, right to protest is not mentioned in our constitution explicitly, यानी यह नहीं लिखा हुआ है। जैसे राइट टू फ्रीडम है या फिर राइट टू इक्वालिटी है, राइट टू एजुकेशन है, एग्जैक्टली ऐसे ये शब्द मेंशन नहीं है। राइट टू प्रोटेस्ट जैसे राइट टू प्राइवेसी एक्सप्लिसिटली लिखा हुआ नहीं है, लेकिन डिराइव किया जाता है। ऐसे ही प्रोटेस्ट करने का जो अधिकार है यह हमारे संविधान से डिराइव किया जा सकता है। कैसे? अब इन तीनों को मिलाइए। तीनों को कैसे मिलाते हैं? Article 19 clause 1 sub clause C को अगर हम पढ़ते हैं, राइट टू फॉर्म एसोसिएशन। चलिए सर, हमने एक किसान मोर्चा बना लिया। दोबारा सुनिएगा, हमने क्या बना लिया? एक किसान मोर्चा। ऑब्वियस सी बात है, ये एक दो लोगों से तो बनेगा नहीं, लाखों लोग भी हो सकते हैं। हुआ भी यही, किसान मोर्चा बन गया। लगभग तैंतालीस प्रकार के <clears throat> तैंतालीस प्रकार के किसान संगठन हैं जो इस पूरी गतिविधि के अंदर जुड़े हुए हैं, यानी कि पूरी तरह से प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो यानी कानूनी रूप से वो गलत नहीं हुए, यानी पहला पॉइंट सही हो गया। नंबर दूसरा, right to protest peacefully point है। क्या वो लोग पीसफुली प्रदर्शन कर रहे हैं? बिल्कुल, एकदम शांतिपूर्वक तरीके से वो प्रदर्शन कर रहे हैं। शांतिपूर्वक प्रदर्शन का मतलब क्या होता है? उन्होंने सरकारी संपत्ति को कहीं भी नुकसान पहुंचाने का प्रयास नहीं किया। अब इसके अंदर दो अपवाद आते हैं। अपवाद नंबर एक, जिसके ऊपर केस किया गया, बोले सर आप सरकारी संपत्ति को नुकसान की बात कर रहे हो, मैं आपसे सवाल पूछता हूं, वो हाईवे रोककर बैठे हुए हैं, अगर हाईवे रोककर बैठे हुए हैं तो क्या ये ये सरकारी प्रॉपर्टी नहीं है? पॉइंट तो आपका भी सही है। अगर सही है तो इसी कारण से तो केस हुआ।
इसी कारण से तो केस हुआ supreme court के अंदर एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन डाली गई मोनिका अग्रवाल नामक एक महिला के द्वारा। उन्होंने इस मतलब एक पीआईएल डाली और उस पीआईएल के अंदर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में supreme court से कहा कि मैं नोएडा से दिल्ली नौकरी करने जाती हूं, जिस रास्ते से जाती हूं वो रास्ता ब्लॉक है, मैं सिंगल मदर हूं, अपने बच्चे की केयर करने के लिए मुझे एक इतना लंबा सफर तय करना पड़ता है जिससे मैं मानसिक रूप से परेशान हूं। supreme court इस पब्लिक इंटरेस्ट यानी जनहित याचिका पर ही सुनवाई कर रही थी। तो कहने का अर्थ यह हुआ कि प्रोटेस्ट पीसफुली विदाउट आर्म्स में पीसफुल जिसे आप कह रहे हो वो असल में पीसफुल ना होकर किसी के लिए परेशानी का कारण बन रहा है, क्योंकि अब उस तरफ से ट्रैफिक नहीं आता, बहुत लंबा रास्ता तय करके ट्रैफिक को आना पड़ता है। अच्छी बात है। तो ऐसी स्थिति में supreme court ने निर्णय लिया। दूसरी बात एक और निकल के आती है और वो क्या है, हम इसी से कनेक्टिविटी में आपको उसे बताएंगे, लेकिन उसमें है रिपब्लिक डे पर जो प्रदर्शन हुआ था उसके बारे में भी बात करेंगे। और तीसरा है कि जब किसान जब बैठे हुए हैं तो क्या वहां पर बैठकर मंच लगा करके वो अपनी बातें नहीं रख सकते? क्या रख सकते हैं। देखिए, supreme court में, supreme court के अंदर किसानों की तरफ से, या फिर यह समझिए कि किसानों का पक्ष लेकर के दो वकील आए हुए थे। उनमें से एक था दुष्यंत दवे जी का नाम और दूसरा था प्रशांत भूषण जी का नाम। ये दोनों लोग जब वहां पर आए तो यहां पर इन्होंने अपनी तरफ से बातें जो रखी, अब आप वो समझिए। supreme court ने कहा सड़क रोकने का अधिकार नहीं है, तो फिर इन्होंने कहा कि जनाब सड़क हमने नहीं रोक रखी है। तो फिर बोले सर जी सड़क जो है वो रोक तो पुलिस ने रखी है, क्योंकि अगर आप किसानों को प्रोटेस्ट करता हुआ देखें तो पुलिस ने जहां बैरिकेड्स लगा दिए वहां से पहले रुके हुए हैं किसान। बोले सर हम तो अपनी जगह पर हैं, मुद्दा यह है कि पुलिस ने बैरिकेटिंग कर रखी है जिसके कारण हम नहीं आ पा रहे, अदरवाइज तो हम आ ही जाते। पहला पॉइंट समझिएगा, यानी कि हमने ब्लॉकेड नहीं किया है, ब्लॉकेड पुलिस ने किया है। अब फिर उधर की तरफ से सरकार की तरफ से उनके सॉलिसिटर जनरल साहब, नाम तुषार मेहता जी, supreme court ने उनसे पूछा कि जनाब आप बताइए, आपकी पुलिस ने वहां पर रास्ता रोक रखा है, किसानों का नाम आ रहा है खामखा। उनने कहा सर अगर हम नहीं रोकेंगे तो गणतंत्र दिवस पर जैसी घटना हुई थी, क्या घटना हुई थी साहब? बोले हमने तो किसानों की बात मान करके 26 जनवरी के दिन ट्रैक्टर रैली को, ट्रैक्टर रैली जो हुई थी उसको परमिशन दे दी थी, लेकिन किसानों के दिल्ली में प्रवेश करने पर एक प्रकार का उपद्रव का माहौल बन गया था। लाल किले पर देश ने देखा था, 26 जनवरी के दिन ऐसा हुआ था। तो फिर हम परमिशन किस ग्राउंड पर दें, हम कैसे यह असरटेन करें कि ये जब अंदर जाएंगे तो शांति रखेंगे।
अब किसानों का पक्ष सुनिए। किसानों ने कहा कि हमारा जाना तो मना है, हम जा कहां रहे हैं कोई सुन ही नहीं रहा है। बोले कहां जा रहे हो साहब? बोले हम चाहते हैं दिल्ली के रामलीला मैदान में जाकर प्रदर्शन करना, आप हमें प्रदर्शन करने के लिए एक जगह दे दीजिए, हम बैठकर वहां प्रदर्शन कर लेंगे। अब तर्कों को वितर्कों को सुनते चलिएगा ताकि आपको सारी बातें आपके मन में भी जो चल रही हैं वो क्लियर होती चली जाएं। बोले हम चाहते हैं कि हम रामलीला मैदान में जाके बैठ जाएं, वहां जाकर प्रदर्शन कर लें। बोले अच्छा, अगर आप रामलीला मैदान में चले जाएंगे तो फिर तुषार मेहता जी से पूछा गया आपको क्या दिक्कत है साहब? तो साहब तुषार मेहता जी ने कहा कि साहब हमको दिक्कत यह है क्योंकि वहां पर रामलीला मैदान और जंतर मंतर में विरोध के नाम पर कुछ लोगों ने तो रहना शुरू कर दिया है, घर बना लिए हैं अपने। अब यह बात भी सही है क्योंकि साहब अगर आपने अगर कभी वो नोएडा दिल्ली वाला बॉर्डर देखा हो जहां किसान रुके हुए हैं, वहां प्रॉपर तरीके से tent house, AC, fridge, cooler सब लग चुके हैं, प्रॉपर तरीके से जीवन की व्यवस्थाएं जैसे चलनी चाहिए वैसी चल रही हैं। तो बोले सर बात यह है कि अगर रामलीला मैदान भेज दिया तो प्रोटेस्ट के नाम पर ये वहां पर रहना भी शुरू कर देंगे तो कोई कैसे खाली करा लेगा। बाद में पता चला कि खाली कराने के नाम पर लड़ाई हो रही है। अच्छा, फिर साहब उनसे पूछा गया किसानों से कि साहब आप ये बताइए कि आपकी तरफ से जो दो वकील हैं दुष्यंत दवे जी और प्रशांत भूषण जी, की बोले एक बात बताइए साहब, ये बात भी तो सही है ये जो कह रहे हैं कि आप रहना शुरू कर दोगे। बोले साहब रहने की नौबत क्यों आएगी, हम तो ऑलरेडी किसान हैं, हमारे पास तो खेत बाड़ी पड़ी हुई है, हम तो खेती संभालेंगे ना, सरकार हमारी बात नहीं सुन रही, सोचिए हम कितना बड़ा काम छोड़ करके प्रोटेस्ट करने आए हुए हैं। ऐसी स्थिति में तो ये पॉइंट हमारा सही है, हमको यहां पे रहने का शौक थोड़ी है, हम अपनी सब कुछ इतना बड़ा पैसा लगाकर इतने दिन से घर बार छोड़कर बैठे हुए हैं, इतने दिन से ट्रैक्टर ट्रॉलीज लेके बैठे हुए हैं, जाने कितना बड़ा काम हमारा, हमें शौक थोड़ी है सड़कों पे रहने का। हमने कोरोना का समय देख लिया, हमने सर्दी देख ली, गर्मी देख ली, तब भी सरकार पिघल नहीं रही है। अच्छा, फिर सरकार से और सर हमारा एक पॉइंट और है, किसानों ने एक पॉइंट और यहां पर दिया, और वो क्या है? बोले पॉइंट यह है जनाब कि हमको तो आप आने की मना कर रहे हो, और जब सरकार को यानी कि भाजपा को अपनी पॉलिटिकल पार्टी की मीटिंग बुलानी होती है या कोई धरना या फिर कोई राजनीतिक रैली बुलानी होती है तो रामलीला मैदान में बुला लिया जाता है। यानी कि यह तो पार्शियलिटी हो गई ना कि अब किसानों को तो आने नहीं दे रहे, लेकिन आप लोगों ने अपनी जब राजनीतिक पार्टियों की रैली बुलाई तो उसको रामलीला मैदान में बुला लिया आपने। तो इसका मतलब ये तो फिर से एक तरह का डिस्कशन हो गया। supreme court ने दोनों के पक्ष सुन लिए। फिर यहां पर एक निर्णय निकल कर आया, यानी एक मुद्दे के अंदर कंक्लूजन निकल के आया। कंक्लूजन यह था कि भाई आप दोनों लोग जो यहां पर आए हैं, पहले भी आप लोग जब थे किसान रैली के समय पर आए थे कि हम ट्रैक्टर रैली निकालेंगे और पूरी तरह से हम ये अश्योर करते हैं कि किसी भी प्रकार की दिक्कत रास्ते में नहीं आने देंगे, लेकिन दिक्कतें तो आ गई थी। जब दिक्कतें आ गई थी तो एक काम करते हैं, आपकी इन दिक्कतों का कारण ढूंढते हैं। कारण क्या था साहब? कारण यह था कि दिक्कतें इसलिए आई क्योंकि आपने प्रॉमिस में जब कहा था तो आपके समर्थन में पांच सात ही वो थे, किसान यूनियन थे।
43 की 43 जो कांग्रेस यूनियन है, वो क्या कहते हैं उसको, किसान यूनियन जो है, उनको पार्टी बनाया जाए, उनके साथ साथ निर्णय लिया जाए बैठ करके कि आप लोगों को भी पार्टी बना लिया जाए। पार्टी का मतलब यह होता है कि केस में उनके ऊपर भी एक्शन लिया जा सके। तब जाकर के इनको तीन वीक का समय दिया गया है। सात दिसंबर को supreme court अपना फैसला सुनाएगा। हम लोगों ने यहां से कुछ कंक्लूजन निकाल लिए। पहला कंक्लूजन कि राइट टू प्रोटेस्ट हमारे मूल अधिकारों में से है, लिखित अधिकार है, और राइट टू प्रोटेस्ट को हम डिराइव कर सकते हैं freedom of speech and freedom of expression से। जब भी आपसे पेपर में यह प्रश्न पूछा जाए तो आपको इस पर जो लेख लिखना है वो आर्टिकल उन्नीस वन ए का, आर्टिकल उन्नीस वन बी का, आर्टिकल उन्नीस वन सी का, तीनों का मेंशनिंग करना है। अब आपसे सवाल पूछा जाएगा, क्या हमारे संविधान में जो मूल अधिकार दिए गए हैं वो क्या पूरी तरह से एक्सप्लिसिट अधिकार हैं? मतलब एक प्रकार से एब्सोल्यूट, सॉरी एक्सप्लिसिट नहीं, एब्सोल्यूट है। एब्सोल्यूट मतलब कह दिया, मेरा वचन ही है शासन, कि आपको विरोध करने का अधिकार है तो आप विरोध कर ही पाएंगे, ऐसा हो सकता है क्या? जी नहीं। अब हमारे आर्टिकल 19 के अंदर क्लॉज 2 को जो है वो भी जरूर पढ़ना चाहिए। क्लॉज 2 हमारे आर्टिकल 19 का कहता है कि यदि देश की संप्रभुता और एकता को नुकसान हो तो यह अधिकार रोक दिया जाएगा। देश की सुरक्षा को नुकसान हो, हमारे अब हमारे जो मित्र राष्ट्र हैं उनके साथ कोई दिक्कत हो, पब्लिक ऑर्डर्स के साथ यानी कि कानून व्यवस्था के साथ, morality, contempt of court, defamation, incitement and offence, ऐसी कोई चीज हो तो हम आर्टिकल 19 को रोक सकते हैं। ये इसके अंतर्गत दिए गए रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं। तो आर्टिकल 19 जब आप पढ़ें तो इन रेस्ट्रिक्टेड रेस्ट्रिक्शंस को भी आप साथ में पढ़ें। उम्मीद है आप लोगों को अब यह बात समझ में आ गई होगी। बोलिए, यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई हो तो राइट टू प्रोटेस्ट जो है ना वो अब आपके दिमाग में कंसेप्ट के साथ क्लियर हो जाना चाहिए। मैंने आपको ये सारी बातें यहां पर बता दी हैं। अच्छा, एक चीज और समझ लीजिएगा, आर्टिकल इक्यावन ए जिसके तहत हमारी सड़कों की सुरक्षा करना, सरकारी संपत्ति का नुकसान रोकना, ये सब हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज में भी है कि हमें अपनी पब्लिक प्रॉपर्टीज का सेफगार्ड करना चाहिए। हमें एक ऐसा वातावरण बनाना चाहिए जिसमें हम अपनी संस्कृति और अपने दायित्वों को सही से निभा सकें। यानी कि प्रोटेस्ट तो अलाउ है, पीसफुल प्रोटेस्ट जो गांधी जी ने भारत को दिया, लेकिन वायलेंट प्रोटेस्ट अलाउ नहीं है। इसके बारे में supreme court ने कई बार फैसले दिए हैं। उनमें से इस प्रकार की बातें जो हैं वो पहला जो केस था रामलीला मैदान में रामदेव जी को उठाकर ले गए थे वो वाला हो, या शाहीन बाग के केस में जो हुआ वो हो, इन सब में supreme court का कहना था कि प्रोटेस्ट अलाउड है लेकिन वो पीसफुल होना चाहिए। तो आपको आगे से यह याद रखना है कि राइट टू प्रोटेस्ट हमारे पास उपलब्ध है। क्लियर? तो यहां पर एक सवाल आपकी प्रैक्टिस के लिए हमने दे दिया है, प्रीवियस ईयर इसी के ऊपर आया हुआ है, आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा। क्लियर? चलिए साथियों, उम्मीद है आपको यह बात अच्छे से समझ में आ गई हो, किसी भी प्रकार से कोई भी दिक्कत यहां तक नहीं होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सारी जानकारियां आज शाम को आरएनए का टेस्ट है, आप लोगों को उसमें उपस्थित होना है। मुलाकात करते हैं आप सभी साथियों से उसके अंदर।
तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें। और हाँ, यदि आप में से कोई भी विद्यार्थी Unacademy पर मेरे साथ जुड़कर पढ़ना चाहता है, कोई भी पेड कोर्स परचेज करना चाहता है किसी भी कैटेगरी में, तो मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज करके टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ उस कोर्स में एनरोल कर सकता है। फ्री स्पेशल क्लास शाम सात बजे आपको मिलने वाली है। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। Thank you so much.